इसमेह मौझूद है राइबरेली जन्पत के महराज गंज विकास खंड छेत्र के पुरासी ग्राम सभा के सुखलिया गाउं में ये वही सुखलिया गाउं है जो हर बाद टापू में तब्दील हो जाता है लगातार गाउं की लोगों की समस्याओं को देखने के लिए उसकी बारीकी से जाज करने के लिए SDM महराज गंज सभीता आयादो जी हमारे साथ मौझूद है मुझसे बात करेंगे और जानेंगे कि गाउं में कितने दिनों से इस गाउं में समस्या है यहां पर क्यों अभी तक रास्ता नहीं बन पाया है इस गाउं का, क्या कारण है लगातार इस गाउं में कि आने जाने के लिए रास्ता ने हर बार इस गाउं में यह समस्यावती है इसका प्रस्ताव पास हो गया है यह जल्धी बन जाए गरोड हमारे साथ यह एस डियम महराज गंजी सभीता यादो जी ती जिनका साफ कहना है कि इस गाउं के लोगों की जो समस्या है उसका सिग्रही निदान किया जाएगा हम आज गाउं जा रहे हैं यहां के लोगों की जो समस्याएं है उसको बारीकी से देखेंगे और जो होगा इनका सहोग किया जाएगा कैमा परसान अनिल के साथ हमर परताप सिंग सके इंडिया निउस राइबर ली कि अभूर तरफ पानी बढ़ा है यह वह दो है कि आप चर्वाइब जो कोई तैयारी कर बाते हैं फ्रोट व्रॉट व्रॉट बंकुर पर बनावाएं चार घर के लिए एक हमारे गाउम आप देविजिए मैं तरफ पानी भड़ा है बहु बेटिया औरतें लेटिन कहां जाए इसी पट्टी ने करती है इधर दिये तेना खुला है और देट उटता है कि रहाएगा और वह ने उनसे कहने पुरासी का मजरा है सुखलिया गाउं वह गाउं पूरी तोर से टापू बन गया है इसलिए वहाँ पर आये थे मेरी डियम साहब से आज चार दिन पहले बात हुई तहसिल्दार और स्ट्यम लगातार इसका दौरा कर रही है और लगातार जो ग्रामियों को सहायता मिलनी है व और आपके सामने गाउं के लोगों ने खाँ मोदी जी और योगी जी के द्वारा दिया आनाज है कोई दिक्कत नहीं है केवल रास्ते की दिक्कत है तो मैंने आस्वसंद दिया है कि छे मेहने के अंदर रास्ता बनवाद में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं